ये है इंदू ब्रोडकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन निउस हर पल हर शन हर सच इस मामले की जाच करते हुए एडी ने तेरा सो पेज के दस्तावेज नियाले में प्रसुत किये हैं काते हुए बात कही थी प्रधान मंद्री के बयान थे कि 19 से 23 के बीच 2161 करोड का घुटाला भुपेज सरकार ने किया कि इसमें अफ़ती जनक क्या बात है किया है प्रमान है और इस पूरे मामले में आपने पूरे के पूरे तंत्र को करप्ट कर दिया सरकारी शराब आउटलेट पर शराब माफिया का कबज़ा हो चुका है इस्टेट मार्केटिंग कॉर्पोरेशन लिमिटेड दौरा पूरे शराब मनेजमेंट और मानिट्रिंग वहाँ के पज़ाधिकारी कुछाइस अनुवर ढेवर और उनका गुरूप के साथ आठ सो आउटलेट का अपने लोगों को पोस्ट किया गया ये पूरा का पूरा मनेजमेंट जिस प्रकार से आठ सो शराब दुगान के आउटलेट में विक्री को मनेज किया ये सीधा सीधा प्रस्टाचार को बढ़ावा देने का पहला कदम था दूसरा कदम नकली होलोग्राम से माध्यम से तीस प्रतिशत से ज्यादा शराब वो आठ सो आउटलेट में विक्रा है देखे कितना बड़ा शर्यंद है एक तो अपने लोगों को एजनसी बढ़ा के आठ सो दुगानों में बैठा दिया और बैठाने के बाद उस नकली होलोग्राम का उप्योग करते हुए बिना टेक्स पटाए सरकार कर रेवनुलास हो बोलता है ने नुकसान कहा हो रहा है अरे भई 30% शराब बिना खोलोग्राम के निकाल रहे हो अवैद रूप से आउटलेट में बेच रहे हो इस विशे को लेकर आप देखने चाहिए और महत्मुल विशे जिसमें यदि कोई व्यक्ति इमानदारी से सर्विस करता है पुरे जीवन भर तो उसके संपत्ती में कि इड़ी ने संपत्ती जबत्त की है वो संपत्ती उचाहनवर का ओ अरूर्ठीपाथी अनिल्टूटेजा का हो एक सोऑ इक्स करोड से जानी समपत्ती जबत्त की गई तीरपन करोड तीरपन एकर जमिन नया रायपूर में अनुवर धेपर ने खरीदा ये रातो रात पैसा कहां से आया है शराप के ही पैसे का उप्योग किया और सबसे बड़ी बात जो एडी ने अपनी चार्ज़ीट में दिया उन्होंने कहा इस शार्ज़ीट का वो सब्द महत्पूर है मीडिया के लिए और 36 गड़वाशियों के लिए टॉप पॉलिटिकल एग्जेकिटिव का जिक्र किया है मेरी समझ में किसी प्रदेश का टॉप पॉलिटिकल एग्जेकिटिव वहां का मोख्यमंत्री होता है तो क्या उस दिशा में राहुल गांधी जी मुख्यमंत्री के उपर कारवाई करने की हिम्मत करेंगे क्या भुबेज वखेल के उपर कारवाई करने की ताकत है तीसरा विशह है जो प्रदान मंत्री जी को पर आरोप लगाए इनका इतना ही समझ धान की खरीदी में अब भी उसके बारे में जूटा कौन प्रधान मंत्री जी को पर आरोप लगाने के हिम्मत करते हैं मगर ये नहीं समझ है कि धान और चावल में कितना फरक है FCI जो होती है केंदरी पूल में चावल लेती है धान नहीं लेती भाई धान अरक होता है और चावल अलक होता है और जो केंदरी सरकार दोरा भुकतान किया जाता है वो भुकतान चावल पर किया जाता है। इन्होंने आरोप लगाया था 18-19, 19-20, 20-21 में और 21-22 में धान खरीदी हुई, 18-19 में 80 लाग मेट्रिक्टन धान खरीदी हुई, 67% चावल बनता है धान का, 67% 100 क्विंटल में 67 क्विंटल धान का चावल हो जाता है, बागी भू से निकल जाते हैं, तो 67%, यह दी 18-19 में 80 लाग मेट्रिक्टन हुआ, तो 53 लाग मेट्रिक्टन चावल बना, चावल का 45 लाग मेट्रिक्टन तो केदर ने खरीद लिया भाई, 80% खरीद लिया, अब बोलते ह खरीद नीरी केंदर सरकार, 19-20 में 83.95, 83.95 लाग मेट्रिक्टन खरीदा, इसका चावल बना 56 लाग मेट्रिक्टन, इसका 97%, 54.98, 54.98 चावल को केंदरी पुल में खरीद लिया गया, इसके बाद यह आरूप लगाते हैं, खरीद नीरी, पैसा केंदर का जाता है, 20-21 में 90 लाग मेट्रिक्टन चावल में से, 61 लाग यानि 67% चावल, जिसमें से 70% केंदरी पुल में लिया, इस देश में और इतिहास में, सरवाधिक इमानदार, बेहतर काम करने वाले हैं, दुनिया जिसको मानती है, उस प्रधान मंत्री के उपर इस प्रकार की टिपड़ याई